ये बलियावाणी है।
और BalliaLive की ये खास पेशकश आपको अपडेट करने वाली है जिला जवार और बहरवासुओं के मतलब की खास खास खबरों से। समाजवादी पार्टी नेता मनोज सिंह ने अपने सैकड़ों समर्थकों के साथ मंगलवार को सोनबरसा के पास एनएच इकतीस को जाम कर दिया। इससे सड़क पर दोनों तरफ वाहनों की लंबी कतार लग गई। सपा का ये चक्का जाम कार्यक्रम तीन सूत्रीय मांगों को लेकर था। मनोज सिंह का कहना था कि एनएच इकतीस के पुनर्निर्माण में मानक का पालन नहीं हो रहा और 24 जनवरी को सड़क दुर्घटना में मृत सुनील कुमार के परिजनों को एसडीएम के आश्वासन के बाद भी मुआवजा नहीं मिला और बालक बाबा सेतु का अप्रोच मार्ग भेदभाव के चलते नहीं बनाया जा रहा। सपा समर्थकों ने बैरिया से भाजपा विधायक सुरेंद्र सिंह जिला प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। बाद में अधिकारियों से इन मांगों पर लिखित आश्वासन मिलने के बाद जाम खत्म हुआ। बांसडीह कोतवाली क्षेत्र के पिंडहरा ग्राम सभा के बघौली में सुबह कुएं पर नहाने गए लोग वहां एक युवक का शव देखकर सन्न रह गए। बघौली के इस कुएं पर हर मंगलवार और रविवार को खुजली से पीड़ित लोग स्नान करने के लिए जाते हैं। मंगलवार की सुबह भी लोग स्नान करने के लिए कुएं पर पहुंचे थे। तभी पानी में तैरता युवक का शव देखा गया। पुलिस ने गांव वालों की मदद से शव को बाहर निकलवाया, जिसकी शिनाख्त शिवरामपुर के रहने वाले 27 साल के राकेश राम के रूप में की गई। बैरिया क्षेत्र के हनुमानगंज गांव में सोमवार को देर रात शॉर्ट सर्किट से लगी आग में कन्हैया यादव के रिहायशी मढ़े में आग लग गई। आग में घर गृहस्थी का सारा सामान जलकर खाक हो गया। घटना में एक भैंस बुरी तरह से झुलस गई है। बलिया के पुलिस अधीक्षक विपिन ताड़ा ने जिले में कई थाना प्रभारियों के तबादले किए हैं। उभांव थाने के इंस्पेक्टर योगेंद्र बहादुर सिंह का नरही ट्रांसफर हो गया है। उनके तबादले पर मंगलवार को थाने के सिपाहियों ने विदाई समारोह आयोजित किया। योगेंद्र बहादुर सिंह को विदाई देते हुए कुछ पुलिसकर्मियों ने उत्साह में कंधे पर बैठा लिया और करीब 500 मीटर कंधे पर ही बैठाकर गाड़ी तक ले गए और विदा किया। मंगलवार को ही नए प्रभारी निरीक्षक ज्ञानेश्वर मिश्र ने भी अपना कामकाज संभाल लिया। नगरा में बसंत पंचमी के मौके पर मन हर्षोल्लास और श्रद्धा भाव से सरस्वती पूजा की गई। पूजा पंडालों में प्रतिमाएं स्थापित की गई थीं, जहां श्रद्धालुओं ने दर्शन पूजन किया। कॉलेजों, शिक्षण संस्थाओं में भी छात्र छात्राओं ने सुबह वीणावादिनी की पूजा की और सरस्वती वंदना के गीत गाए गए। बलियावाणी का ये बुलेटिन आपको कैसा लगा, अपनी राय आप हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक आप हमारी वेबसाइट BalliaLive डॉट इन पर जाएं और जिला जवार की खबरों से अपडेट रहें। हमसे जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।